तो guys WhatsApp delete for everyone message को कैसे रीड करें बिना किसी एप्लीकेशन के। अगर मान लो आपके WhatsApp के अंदर किसी ने कोई भी एक मैसेज सेंड किया है और उस मैसेज को आप रीड करने से पहले उसने डिलीट फॉर एवरीवन करके मैसेज को कर दिया है डिलीट, तो इस सिचुएशन में आप उस मैसेज को रीड नहीं कर सकते हो। लेकिन गाइज मैं आज आपको एक ऐसा ट्रिक दिखाऊंगा जिस ट्रिक को यूज़ करके आप डिलीट फॉर एवरीवन मैसेज को रीड कर सकते हो आसानी से, और इसके लिए आपको किसी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना होगा। तो फिर चलिए फटाफट से ट्रिक किया है वो जानते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो यार फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब। तो यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो WhatsApp के अंदर इस मैसेज को डिलीट दिखा रहा है, लेकिन गाइज मैं जैसे ही जाता हूँ मेरे फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर तो यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो उस मैसेज क्या था वो यहाँ पे आ चुका है। और इसके लिए मैं किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ये एक सेटिंग्स है। आइए जानते हैं ये सेटिंग आपको कहाँ पे जाके करना है। इसके लिए आपको पहले जाना है आपके फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर, फिर आपको यहाँ पे सर्च करना है नोटिफिकेशन हिस्ट्री लिखकर। सर्च करने के बाद आपके सामने नोटिफिकेशन हिस्ट्री का सेटिंग्स आ जाएगा, तो इसको ऊपर करिए क्लिक। और अगर आपके सामने सर्च करने के बाद नोटिफिकेशन हिस्ट्री का सेटिंग्स नहीं आते हैं तो आपको स्क्रॉल डाउन करने पर देखने के लिए मिलेगा नोटिफिकेशन का सेटिंग्स, तो इसको ऊपर करिए क्लिक। उसके बाद मोर सेटिंग्स पे जाइए। Then guys आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा सबसे नीचे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का सेटिंग्स, तो इसको ऊपर करिए क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन हिस्ट्री का सेटिंग्स ऑफ देखने के लिए मिलेगा, तो इसको ऊपर टैप करके इसको करिए अलाउ। अलाउ करने के बाद जब भी किसी ने आपके WhatsApp के अंदर कोई भी एक मैसेज को सेंड करके उस मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन करके डिलीट करेगा तो उस मैसेज को आप यहाँ पे आके रीड कर सकते हो आसानी से। आपको WhatsApp के अंदर उस मैसेज डिलीट देखने के लिए मिलेगा, लेकिन आप जैसे ही आपके फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर आके नोटिफिकेशन हिस्ट्री के अंदर आओगे तो आपको यहाँ पे उस मैसेज देखने के लिए मिल जाएगा कि वो मैसेज क्या था। तो इस तरह करके आप डिलीट फॉर एवरीवन मैसेज को रीड कर सकते हो गाइस आसानी से। I hope आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को मारिए लाइक और नीचे जो सब्सक्राइब बटन देखने के लिए मिल रहा है उस पर टैप करके चैनल को करिए सब्सक्राइब, और आप अपने सभी WhatsApp दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर सेंड करिए।